क्या आप जानते हैं रावण की बहन सूर्पनखा के बारे में दस रहस्यमय पूर्ण बातें? नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, वाल्मीकि रामायण, रामचरितमानस, रामचंद्रिका, साकेत साकेत संत पंचवटी आदि ग्रंथों में सूर्पनखा के बारे में लिखी हुई जानकारी मिलती है। हम सभी जानते हैं कि लक्ष्मण ने सूर्पनखा की नाक काट दी थी। तो आइए जानते हैं सूर्पनखा के बारे में दस रहस्यपूर्ण बातें। नंबर एक, सूर्पनखा कौन थी? ऋषि विश्वश्रवा और कैकसी की पुत्री थी सूर्पनखा तथा लंका नरेश रावण की बहन थी सूर्पनखा। सूर्पवत नखानी यस्सा स सूर्पनखा, अर्थात जिसके नख यानी नाक सूप के समान हो। नंबर दो, पूर्व जन्म में सूर्पनखा क्या थी? कहते हैं कि पूर्व जन्म में सूर्पनखा इंद्रलोक की नयनतारा नामक एक अप्सरा थी। उस समय पृथ्वी पर एक वज्रा नामक ऋषि घोर तपस्या कर रहे थे। तब नयनतारा पर प्रसन्न होने के कारण ऋषि की तपस्या भंग करने हेतु इंद्र ने इसे ही पृथ्वी पर भेजा, परंतु वज्रा ऋषि की तपस्या भंग होने पर उन्होंने इसे राक्षसी होने का शाप दे दिया। ऋषि से क्षमा याचना करने पर ऋषि वज्रा ने उससे कहा कि राक्षस जन्म में ही तुझे प्रभु के दर्शन होंगे। तब वही अप्सरा देह त्याग के बाद सूर्पनखा नामक राक्षसी बसी। इस तरह से सूर्पनखा का पूर्व जन्म था। नंबर तीन, सूर्पनखा के पति का क्या नाम था? कुबेर को बेदखल करने के बाद रावण ने लंका में जम जाने के बाद उसने अपनी बहन सूर्पनखा का विवाह कालिका के पुत्र दानव राज विद्युविहा के साथ कर दिया था। नंबर चार, सूर्पनखा द्वारा रावण को दिया गया शाप। त्रिलोक विजय पर निकले रावण ने एक युद्ध में विद्युविहा को भी मार दिया था, जिससे सूर्पनखा बहुत दुखी हुई। उसने मन ही मन रावण को शाप दिया कि मेरे ही कारण तेरा सर्वनाश होगा। रावण ने उसे आश्वस्त करते हुए अपने भाई खर और दूषण के पास रहने के लिए उसे भेज दिया।
वह दंडकारण्य में रहने लगी। हालांकि कुछ किंवदंतियों के अनुसार यह भी कहा जाता है कि एक बार रावण सूर्पनखा के घर गया। सूर्पनखा का पति विद्युविहा श्री हरि का उपासक था। यह देखकर रावण क्रोधित हो गया और उसने उसका वहीं वध कर दिया था। नंबर पाँच, राम पर मोहित हुई थी सूर्पनखा। एक कथा के अनुसार श्री राम दंडकारण्य वन में ही रहते थे उस समय। वहाँ सूर्पनखा ने जब श्री राम को देखा तो वह उन पर मुग्ध हो गई। राम का परिचय जानकर उसने कहा कि मैं इस प्रदेश में स्वेच्छाचारिणी राक्षसी हूँ, मुझसे सब भयभीत रहते हैं। विश्रवा का पुत्र बलवान रावण मेरा भाई है, मैं तुमसे विवाह करना चाहती हूँ। यह सुनकर श्री राम मुस्कुराए और बोले, उनका विवाह हो चुका है, उनका छोटा भाई लक्ष्मण अविवाहित है, अतः वह उसके पास जाएं। नंबर छः, लक्ष्मण ने काटी थी सूर्पनखा की नाक। सूर्पनखा ने लक्ष्मण के समक्ष विवाह का प्रस्ताव जब रखा तो लक्ष्मण ने उसे अस्वीकार कर दिया। फिर उसे राम के पास भेज दिया। यह सुनकर वह भड़क गई और उसने कहा, मैं सीता को अभी खा लेती हूँ, तब यह सौतन नहीं रहेगी और हम फिर विवाह कर लेंगे। जब वह सीता की ओर दौड़ी तब राम के आदेशानुसार लक्ष्मण ने उसके नाक कान काट दिए। कहते हैं कि जब यह घटना घटी तब तीनों पंचवटी में ही रहते थे। पंचवटी नासिक में है। यह भी कहा जाता है कि नासिक का नाम इसलिए नासिक है क्योंकि वहाँ सूर्पनखा की नाक काटी गई थी, लेकिन कुछ विद्वान इसे सही नहीं मानते। नंबर सात, खर और दूषण का वध। कटी नाक के साथ सूर्पनखा ने अपने भाई खर और दूषण के पास गई। दोनों ने अपनी सेना सहित हमला किया। श्री राम और लक्ष्मण ने सीता को एक कंदरा में जाने को कहा और अकेले ही संपूर्ण सेना से युद्ध लड़े। अंत में उन्होंने खर और दूषण को उनकी सेना सहित मार गिराया। मुनि और गंधर्व यह युद्ध देखने गए थे। दूषण, त्रिशिरा तथा अनेक राक्षसों के मारे जाने पर खर स्वयं राम से युद्ध करने गया और वह भी मारा गया। राम ने खर, दूषण, त्रिशिरा तथा चौदह हजार राक्षसों को मार गिराया था। नंबर आठ, पंचवटी में लक्ष्मण से अपमानित सूर्पनखा ने अपने भाई रावण से अपनी व्यथा सुनाई।
और उसके कान भरते हुए कहा, सीता बहुत सुंदर है और वह तुम्हारी पत्नी बनने के सर्वथा योग्य है। तब रावण ने अपनी बहन के अपमान का बदला लेने के लिए अपने मामा मारीच के साथ मिलकर सीता अपहरण की योजना रची थी। नंबर नौ, जब Surphanakha के ज्ञान चक्षु खुले। जब Surphanakha की लक्ष्मण जी ने नाक कान काट दिए तो Surphanakha के ज्ञान चक्षु खुले और उसे आभास हो गया कि वह कौन है। तब उसने प्रभु के कार्य को पूरा करने के लिए उनकी सहायिका बनकर प्रभु के हाथ से खरदूषण, रावण, कुंभकर्ण, मेघनाथ आदि निशाचरों को मरवा दिया और प्रभु प्राप्ति की उचित प्रक्रिया अपनाने के लिए पुष्कर में चली गई और जल में खड़ी होकर भगवान शिव का ध्यान करने लगी। लेकिन यह भी कहा जाता है कि रावण का वध होने के बाद Surphanakha दैत्य गुरु शुक्राचार्य के पास चली गई थी और जंगल में उनके आश्रम में रहने लगी थी। नंबर दस, कृष्ण जी की पत्नी। ऐसी किंवदंती है कि शिव आराधना के बाद भगवान शिव ने Surphanakha को दर्शन देकर वर प्रदान किया कि अट्ठाईसवें द्वापर युग में जब श्री राम कृष्ण अवतार लेंगे, तब कुब्जा के रूप में तुम्हें श्री कृष्ण से पति की सुख की प्राप्ति होगी। तब श्री कृष्ण तुम्हारी कुबड़ ठीक करके वही नयन तारा अप्सरा का मनमोहक रूप प्रदान करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो में इतनी ही जानकारी। I hope आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो।